कि जो clutch plate है वो आप कंडीशंस के ऊपर है जो निर्भर करती है। जैसे कि आप बिल्कुल रेस ड्राइव चलते हैं या फिर आपको ज़्यादा मतलब थोड़ा भगाने का शौक है और आप एकदम से क्लच बीस तीस हज़ार किलोमीटर भी ज़्यादा नहीं चल पाएगी, बीस तीस हज़ार से बिल्कुल भी अबाउ आपकी जो गाड़ी क्रॉस नहीं कर पाई। अपने वो गाड़ी क्या इंडिकेशन देती है तो अपनी clutch plate खराब होती है।
Say hi guys, welcome back to our channel Trek by S T. Good morning दोस्तों, सुबह का टाइम है दोस्तों। और गाइस आज फिर से हम गाड़ी के अंदर बैठ के जो गाड़ी का एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके सभी के लिए शेयर करने वाले। तो गाइस आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे तो गाइस वो एक नॉर्मल टॉपिक है। तो गाइस जो अपने सभी को वो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कभी कभार, या फिर अपन जब भी गाड़ी ड्राइव करते हैं तो वो प्रॉब्लम्स अपने सामने आती है। तो गाइस वो है प्रॉब्लम अपनी फर्स्ट जो है clutch plate. मतलब आपकी clutch plate खराब हो खराब हो गई है तो आप कैसे, आपको क्या इंडिकेशंस या क्या साइंस मिलते हैं गाड़ी से कि भाई आपकी जो clutch plate है वो ख़राब हो चुकी है। तो गाइज आज इसी टॉपिक के बारे में कंप्लीट तो नहीं, लेकिन जितना हो सकेगा उतना बात करेंगे कि भाई आपकी जो clutch plate है वो ख़राब हो जाती है तब आपको गाड़ी क्या साइन देती है या फिर क्या इंडिकेशन देती है। और अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो then आप हमारे से कमेंट में बात कर सकते हैं। तो गाइज चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज अगर आपको लगता है कि कार की clutch plate आपकी ख़राब हो चुकी है तो आपको कुछ गाड़ी है जो ड्राइव करते टाइम या फिर खड़ी है उस टाइम पे आप भी गियर वगैरह ला के चेक कर सकते हैं कि भाई आपकी गाड़ी में clutch plate है जो ख़राब हो चुकी है। तो जो अपना फर्स्ट पॉइंट है वो है गाइज अपनी गियर शिफ्ट प्रो।
कि जो clutch plate है वो आप कंडीशंस के ऊपर है जो निर्भर करती है। जैसे कि आप बिल्कुल रेस ड्राइव चलते हैं या फिर आपको ज़्यादा मतलब थोड़ा भगाने का शौक है और आप एकदम से क्लच को प्रेस करके एकदम से छोड़ते हैं, जिससे भाई clutch plate आपकी जो बीस तीस किलोमीटर भी ज़्यादा नहीं चलेगी, मतलब बीस तीस हज़ार किलोमीटर भी ज़्यादा नहीं चल पाएगी, बीस तीस हज़ार से बिल्कुल भी अबाउ आपकी जो गाड़ी क्रॉस नहीं कर पाएगी। तो गाइस ऐसे कुछ साइंस होते हैं। चलो अपन सीधा फालतू की बातें छोड़ते हैं, सीधा साइंस के ऊपर आते हैं। जो अपने वो गाड़ी क्या इंडिकेशन देती है तो अपनी clutch plate खराब होती है। सबसे पहले जो गाइस साइन अपना वो है gear shift gear shift problem. तो मतलब अगर आपको गियर शिफ्ट करने में डिफिकल्टी हो रही है या फिर गियर स्लिप हो रहा है तो आपकी clutch plate खराब हो सकती है, ये एक साइन होता है। तो गाइस ये देखो, जैसे मेरी खड़ी गाड़ी है, बिना क्लच प्रेस करे मैं जो अपना ये गियर लीवर है इसको फर्स्ट गियर में डाल रहा हूँ तो बिल्कुल स्मूथली डल रहा है। ये देखो गाइस, ये देखो, ये देखो थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये बैक। तो गाइस अपना जो गियर लीवर है बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है, अपने को कोई डिफिकल्टी नहीं हो रही, बिल्कुल स्मूथली है जो गियर अपने चेंज हो रहे हैं बिना क्लच प्रेस करे अभी गाड़ी खड़ी है। तो गाइस ऐसे कुछ आप यूज़ कर सकते हैं। जो अपना फर्स्ट पॉइंट है, अगर आपको गियर चेंज करने में दिक्कत आ रही है या फिर आपके जो डिफिकल्टी आ रही है, स्मूथनेस नहीं आ रही है, तो आपका एक साइन हो सकता है कि भाई आपकी जो clutch plate है वो ख़राब हो चुकी है। दूसरा अपना है इंजन आर पी एम चेंज। अगर आपको clutch plate जो प्रेस करते वक्त अपने इंजन आर पी एम में एक ड्रेस्टिक चेंज महसूस कर रहे हैं, मतलब अगर आप जैसे आपने डाल दिया अपना थर्ड गियर, उसके बाद में आप एकदम से clutch plate छोड़ने के बाद में आप जैसे ही एक्सलेट कर रहे हैं तो गाइस आपको जैसे आर पी एम दो पे है तो एकदम से तीन पे आ रहा है, फिर तीन से एकदम से ड्रेस्टिक होकर दो पे आ रहा है। तो गाइस ये कुछ अपने सिम्टम्स होते हैं जो गाड़ी की clutch plate को ख़राब को इंडिकेशन करते हैं। उसके बाद में थर्ड है अपना अनयूजुअल नॉइज़। अगर clutch plate यूज़ करने के वक्त फिर से छोड़ते हैं, मतलब जैसे अपन ने clutch plate को दबा दिया और उसके बाद में पर दोबारा से छोड़ रहे हैं, तो आपको उस वक्त एक अजीब सी आवाज़ महसूस हो रही है या फिर क्लच की प्लेट में से आपको वाइब्रेशन फील हो रहा है। तो गाइस ये कुछ साइन होते हैं और जो इंडिकेशंस होते हैं वो आपको गाड़ी देती है कि भाई आपको गियर डालने में जो डिफ़िकल्टी आ रही है। खड़ी गाड़ी है जैसे अभी मेरी, ये देखो गाइस बिल्कुल स्मूथली प्रेस हो रहे हैं अपने, बिल्कुल स्मूथली है जो चेंज हो रहे हैं अपने गियर्स। तो गाइस आपकी जो अपनी गाड़ी के हैं वो clutch plate है वो बिल्कुल ओवरऑल राइट है, बिल्कुल सही है। ये देखो भाई, और जो भाई मेरे भाई जितने भी हैं एकदम से clutch plate को प्रेस करके इसे फर्स्ट गियर के अंदर डाल दिया इसको और ऐसे clutch plate को एकदम से छोड़ेंगे तो भाई ये आपके कुछ बैड हैबिट्स होती हैं जो आपकी गाड़ी की लाइफ की जो जो गाड़ी की आपकी जो होती है clutch plate, इसकी लाइफ को स्पेंड नहीं कर पाती है। आप अगर एक अपनी गाड़ी की clutch plate को एक्सटेंड करना चाहते हैं, लाइफ को एक्सटेंड करना चाहते हैं, तो गाइस आप थोड़ा रैश ड्राइविंग कम करें और जो अपनी clutch plate है उसको फुल मतलब एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा clutch plate को है बिल्कुल सही तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं और अपनी जो clutch plate है उसकी लाइफ को कैसे एक्सटेंड कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। तो भाई इसके ऊपर भी एक मैं प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा, अगर आप कहोगे तो बनाऊंगा गाइस, ऐसे नहीं बनाऊंगा। तो गाइस अगर अपनी जो clutch plate है उसकी बात करें अपन, तो गाइस ये अपनी clutch plate होती है ऐसी कुछ। तो गाइस इसकी जो एक चेंज करने का टाइम आता है वो कब आता है, वो आपको गाड़ी अपने आप साइन करती है, जिससे आपको पता लग जाता है कि भाई अपनी गाड़ी की जो clutch plate है वो ख़राब हो चुकी है, इसको सही करवाना चाहिए। तो भाई वो क्या साइंस होते हैं, सबसे पहले तो मैं बताता हूँ कि भाई जो अपनी एक नॉर्मल गाड़ी की clutch plate है ना, अगर आप एक सिटी वगैरह के अंदर ड्राइव नहीं करते हैं, ऑन हाईवे ड्राइव करते हैं, मतलब ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाकों में आप है जो गाड़ी को नहीं चलाते हैं, तो गाइस आपकी जो clutch plate है वो सत्तर से एक लाख किलोमीटर तक ड्राइव हो जाती है। मतलब आपकी गाड़ी सत्तर से एक लाख किलोमीटर clutch plate के ऊपर चल जाती है। तो गाइस उसके बाद में सत्तर हज़ार या अस्सी हज़ार या फिर एक लाख तक आपको clutch plate को है जो चेंज करवाने की ज़रूरत पड़ती है। बाकी आपकी जो clutch plate है उसका मेंटेनेंस आपकी ड्राइविंग आपकी ड्राइविंग पर भी निर्भर करता है कि भाई आप ड्राइव कैसे करते हैं। बिल्कुल आप थोड़ा रैश ड्राइव करते हैं और एकदम से clutch plate को छोड़ते हैं, फिर clutch plate पे ऐसे प्रेस प्रेशर है जो बना के रखते हैं, मतलब हाफ क्लच में अगर आप गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं तो गाइस आपकी जो clutch plate है वो ख़राब हो सकती है। ये देखो भाई, ये कुछ अपनी ऐसी clutch plate होती है। ये अगर इसकी नॉर्मली बात करें ना गाइस तो ये चल जाती है सत्तर से एक लाख किलोमीटर तक। के वीडियो में मैंने बता दिया कि भाई आपकी गाड़ी क्या इंडिकेशन देती है आपको जब आपकी जो clutch plate है ख़राब हो जाती है। तो गाइस मेरे जितने भी भाई है वो हाफ क्लच में कभी भी कार को है जो ड्राइव ना करें, क्योंकि भाई हाफ क्लच के अंदर है ना इस clutch plate है ना वो गर्म होती है, तो उस पर आप जोर और डाल रहे हैं, मतलब हाफ क्लच में ही आप गाड़ी चला रहे हैं या फिर किसी भीड़ भाड़ इलाके में करते क्या है आप सेकंड गियर डाल देते हैं, उसके बाद में आप सेकंड गियर में ही चला रहे हैं, जबकि वहाँ नीड है अपने को फर्स्ट गियर की, then आप उसमें सेकंड गियर को प्रेस करके ही आप जो गियर शिफ्ट कर देते हैं और आपको गाड़ी को लोड डाल रहे हैं। मतलब एक तरह से हाफ क्लच का मतलब हो गया गाड़ी पे लोड डालना ही, क्योंकि भाई अपनी गाड़ी को फर्स्ट गियर की नीड है और आप सेकंड गियर में चला रहे हैं, और अब जो भी हाफ क्लच के अंदर, ये मैनुअल कार्स की बात कर रहा हूँ गाइस मैं, मोस्टली अपन जो मैनुअल कार्स को ड्राइव करते हैं, जो मोस्टली आदमी है ना वैसे ही करते हैं गाइस कि भाई कहीं भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में फर्स्ट गियर की जरूरत है या फिर कहीं भी अपन ने ब्रेकर है वो जंप करवा दिया, सीधा सेकंड गियर लगाया, उसके बाद में गाइस फर्स्ट पे तो जाना ही नहीं है, फर्स्ट का कोई काम ही नहीं है, अपने को तो प्रो ड्राइवर ही बन के दिखाना है कि भाई अपने को सेकंड ड्राइव में ही देखो भाई इतने तगड़ी भीड़ भाड़ वाले इलाके में सेकंड ड्राइव या थर्ड जो गियर है इस पर मैं तो गाड़ी चलाता हूँ। तो भाई उसको हाफ क्लच में करके वैसे डाउन बनेंगे और गाड़ी पे बिल्कुल गर्म आ जाएगा, आपका जो इंजन है वो भी गर्म हो जाता है क्योंकि भाई गाड़ी पे ज़्यादा प्रेशर लगता है क्योंकि भाई और आपकी clutch plate है इससे वो भी ख़राब हो सकती है। तो गाइस ये आपकी कुछ बैड हैबिट्स होती है, इनको आप दूर करके अपनी गाड़ी की जो clutch plate है इसकी लाइफ को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो भाई एक इंडिकेशन ये भी होता है कि जैसे अपनी गाड़ी का जो क्लच होता है इसको अपन ने ऐसे पूरा प्रेस कर दिया, उसके बाद में पूरा छोड़ दिया इस पूरा छोड़ने के बाद भी आपकी जो गाड़ी है इतना अच्छा पिकअप नहीं ले पा रही है, फिर इतना ज़्यादा आगे है जो नहीं बढ़ पा रही है। तो गाइस एक ये अपना इंडिकेशन हो सकता है कि भाई आपकी जो गाड़ी है उसकी clutch plate ख़राब हो सकती है। मतलब समझो कि भाई आपकी गाड़ी हज़ार सी सी अबव है या फिर हज़ार सी सी कम वाली, तो गाइस थोड़ा जो अपने को एक्सेलेरेशन है प्रेस करने की ज़रूरत होती है क्योंकि भाई ये उनमें है ना पावर कम होता है। तो गाइस हज़ार सीसी जितनी भी कम की गाड़ियाँ हैं उनके अंदर जो clutch plate होती है उसके साथ में अपने को एक्सेलेरेशन भी करना पड़ता है। लेकिन हज़ार सीसी से अबव जो अपनी कार्स हैं उनके अंदर भी अगर अपने को जैसे अपने ये देखो गाइस ये है अपना क्लच, इसको अपन ऐसे पूरा दबा के धीरे धीरे छोड़ेंगे तो गाइस आपकी गाड़ी है जो आगे मूव होनी चाहिए, आगे चलनी चाहिए। अगर आपकी नहीं चल रही है तो गाइस समझ जाओ कि आपकी गाड़ी कहीं गाड़ी जो clutch plate है वो ख़राब हो चुकी है। कहने का मतलब है अपने को एक अच्छा पिकअप नहीं मिल पा रहा है। मतलब जो आपको और आपको पहले से आप दस बीस हज़ार किलोमीटर पहले आपको जो एक पिकअप मिलता था, इंस्टेंटली पिकअप मिलता था, वो अगर आपको इंस्टेंटली पिकअप है जो नहीं दे पा रही है गाड़ी तो भाई समझ जाओ कि आपके भाई clutch plate है वो ख़राब हो चुकी है। तो गाइस ये कुछ साइंस होते हैं।
तो गाइस आज की अपनी एक सिंपल सी वीडियो थी जिसके अंदर मैं बताया भाई आपको कि भाई जो आपकी गाड़ी क्या साइन देती है जब आपकी clutch plate है वो ख़राब हो जाती है, क्या इंडिकेशंस होते हैं जिनसे आप पता कर सकते हैं कि भाई अपनी गाड़ी की जो clutch plate है वो जल चुकी है, burn out हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है। तो गाइस अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो गाइस प्लीज़ लाइक कर देना। बाकी अगर आपको कोई भी गाड़ी से रिलेटेड कुछ भी कन्फ्यूजन हो then आप कमेंट कर सकते हैं। तो गाइस वहीं पे आपकी कमेंट्स का सबका जवाब दिया जाएगा और जवाब नहीं जहाँ वीडियो की नीड होगी वहाँ वीडियो बना के भी आपको समझाया जाएगा। तो गाइस चलिए आज की इस वीडियो को एंड करते हैं। बाकी अगर आपको ऐसी ही वीडियोज़ कार से रिलेटेड वीडियोज़ देखनी है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। भाई आपको ऐसी वीडियो इस चैनल पर रेगुलर मिलेगी। गाइस चलिए आज की इस वीडियो को एंड करते हैं। मिलता हूँ कैसे न्यू ब्लॉग न्यू कौन साथ। Bye, thanks for watching.